नमस्कार दोस्तों बदो साथ आपका हमारे चल में दोस्तों आज किस वीडियो में हम आपको बहुत ही अच्छी जान करी देंगे आपसे रिक्वेस्ट इस वीडियो का आप एंड तक देखिए अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल भी सब्स जान करी देते रहते हैं दोस्तों आज की जान करी में हम यह बताएंगे कि आप किस तरह से सिर्फ दो काम करके जिंदगी भर टेंशन फ्री रह सकते हैं जिहां दोस्तों जिंदगी भर टेंशन फ्री तो दोस्तों देखिए हम लोग कितनी ही मेहनत क्यों ना कर लें कितनी ही पैसे क्यों न कमा लें दोस्तो हमारे मन के अंदर टेंशन जरूर बनी रहती है दोस्तो वो क्या टेंशन बनी रहती है हम हमेशा अपने फैमली के तरफ से हमेशा टेंशन में रहते हैं कि क्या हम अपने परिवार को अच्छी से अच्छी जिंदिगी दे सकते हैं उनके खर्च किसी कंपनी के प्रमोशन के लिए नहीं बोल रहा हूँ है, मैं हम आप से परसनली थोड़ा मैं आपको कुछ गाइड करना चाहता हूँ, इसलिए ये वीडियो मैं आपको बना रहा हूँ, दोस्तो अगर इससे थोड़ी आपको मदद मिल सके तो प्लीज एक लाइक जरूर कर दीजेगा, दोस्तो देखिए हमारे मन के अंदर जो भी हमारी टेंशन रहती है फैमली को सिक्यूर करने के लिए, या हम जो भी सेविंग्स करते हैं, उस सेविंग्स का जो नुकसान होता है, वो कब होता है, अगर हम कभी बीमार हो जाते हैं, या मान लेजे हमारे साथ कोई मिस हैपनिंग हो जाती है, हम कितनी कमाई क्यों ना कर लें, कितनी ही bank balance क्यों न जोड़ ले अगर हमें कोई बीमारी हो गई तो एक बार hospital में admit होने के बाद हमारी सारी जो कमाई है वो बहुत तेजी से खतम हो जाती है और जहां से हमने शुरू किया था हम वही पे ही पहुँच जाते हैं घर में अकेले कमाने वाले हैं अगर हमें ही कुछ हो गया तो हमारे परिवार का क्या होगा तो दोस्तो यहां पर सभी लोगों को बहुत serious होने की जरूरत है लेकिन इंडिया के अंदर कोई भी लोग इस बारे में serious नहीं है हम सिर्फ कमाते हैं खाते हैं या थोड़ा सा जमा कर लेते हैं और बस उसके बाद हम भूल जाते हैं लेकिन हमें अपने इस से आगे भी हमें सोचने की जरूरत है दोस्तो यहां पर हमें दो काम करने हैं पहला ये करना है कि हमें एक health insurance जरूरूर लेके रखना है ठीक है चाहें आप 5 लाग का लीजे 10 लाग का लीजे चाहें कितने का भी लीजे एक health insurance जरूर लेके रखिये दोस्तो आपके छोटा सा income चाहें वो 5,000 रुपे आप साला न दे रहे हैं चाहें आप 10,000 रुपे एक छोटा सा amount आपको बुरे वक्त में बहुत सपोर्ट करेगा दोस्तो ये मेरा परस्नली आप से सुझाव है प्लीज आप इसको जरूर मानिए एक health insurance आप जरूर लेके रखिये ताकि कभी भी अगर किसी को भी कोई ऐसी दिक्कत हो hospital में एडमिट होना हो तो आपका जो खर्चा जो आपकी savings है वो हमेशा बनी रहे जहां पर है तीक है और उसके बाद आपको जो दूसरा काम करना है वो आपको ये करके रखना है कि एक आपको term insurance भी जरूर करके रखना है देखे मैं यहाँ पर आपको कोई company का नाम नहीं बता रहा हूँ तो दोस्तो हमें ये दो काम जरूर करने है एक term insurance हमें जरूर लेना है और दूसरा हमें एक health insurance जरूर लेना है health insurance जो कि हमें बीमारियों के time पे protect करता है हमारी मदद करता है hospital के खर्चे सारे pay करता है और term insurance क्या होता है वो मैं आपको यहाँ बता देता हूँ तो term insurance के अंदर मान लीजिए हम कोई term insurance लेते हैं 50 लाग रुपे का तो उसमें अगर मान लीजिए हमें कुछ हो जाती है अगर हम घर में अकेले कमाने वाले हैं अगर हमें कुछ हो जाता है हमाई साथ कुछ miss happening हो जाती है तो हमारे बाद हमारी family को यह 50 लाग रुपे दे दिये जाते हैं तो इससे होगा क्या मान लीजिए जो हमारे अंदर tension जो मनी रहती है कि हमें कुछ ना हो जाए हमारी family को क्या होगा या हमारी savings का क्या होगा तो वो सारी tension फिरी हो जाओगे आप अगर मान लीजिए कुछ भगवान ना करे कि कुछ हो जाए तो यह 50 लाग रुपे की जो बड़ी amount है जो हम जिन्दगी भर नहीं कमा सकते वो 50 लाग रुपे हमारी family को दे दिये जाते हैं तो उससे उनका future भी secure हो जाता है तो दोस्तों यह काम आपको जरूर दो करने है आप Google पर जाईए इस बारे में आप search कीजिए खुद search कीजिए term insurance के बारे में या health insurance के बारे में और सभी लोगों को term insurance और health insurance जरूर लेकर रखना चाहिए ताकि उनकी financial जो security है वो बनी रहे तो दोस्तों यह दो general जानकारिया थी जो आज की वीडियो में मैं आपको बताना चाहता था तो यह जानकर आपको कैसी लगी प्लीज हमें comment करके बताए अगर कोई सवाल हो तो हमसे पूछ सकते हैं और अबी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए इस तरह के अच्छी अच्छी वीडियो के लिए और घंटी के निशान पर जो टेच कीजिए यह बल्कुल फ्री होता है आप इससे जा सज़ादा फायदा उटा सकते हैं तो अभी के लिए नहीं धन्यवाद